आज कल की Modern Life में लोग अपना हर काम मुबाईल द्वारा ही पूरा कर लेते हैं वैसे अब तक तो मुबाईल का इस्तिमाल केवल बात करने के लिए यह होता था पर आज कल तो मुबाईल रोमांज करने का भी जरिया बन चुका है जी हां मुबाइल इस समय लोगों की वो जर्वर बन चुका है जिससे वो कभी नहीं छोड़ सकते मगर मुबाइल पर बाते करने से पहले ये जान लेना चाहिए कि जब आप लड़कियों से फोन पर प्रेम पूरग बाते करते हैं तो उन्हें कैसी बाते सुनना और करना पसंद है अगर आपको नहीं पता तो कोई बात नहीं चलिए आज हम आपको बता देते हैं कि लड़कियों को फोन पर रोमांस के दोरान कैसी बाते करना बहर पसंद है जब भी आप अपनी गल्फ्रेंड के साथ फोन पर बात करें तो हमेशा रोमैंटिक बाते ही कीजिए इससे वो आपकी तरफ ज्यादा कर्शित होगी इसके इलावा आप दोनों के भी नजदेकियां भी बढ़ेंगी आपकी गल्फ्रेंड फोन पर जो भी बात करती है तो उसकी बातों को सरा हैं क्योंकि लड़कियों को अपनी तारिफ सुनना बहर पसंद है अब जदी आपकी गर्फ्रेंड किसी काम से बाहर जाती है और ठीक उसी वड़ आप उसे बार बार फोन करके उसका हाल चाल पूछते हैं तो ये लड़की को बेहट पसंद आता है इससे वो आपकी प्रती पाजिटीव भी हो जाती है जब भी आप अपनी गर्फ्रेंड के साथ फोन पर बाते करें तो हमेशा ध्यान रखें कि उसकी बातों को बहुत गौर से सुनें और हमेशा उसे बोलने दें इससे लड़की को लगेगा कि आप उनकी रिस्पेक्ट करते हो इसके इलामा वो आपकी बातों को भी पसंद करने लगती हैं अपनी गर्फ्रेंड के साथ बात करते समय हमेशा अपनी आवाज को लाजवाव रखें जिससे आपकी आवाज सुनकर ही आपकी जीवन साती आपसे खुलकर रोमांस के विशे पर बात करेंगी एक खास बात जिसका ध्यान रखना बेहज जरूरी है जब भी आप अपनी गर्फ्रेंड से बात करें तो उसकी भाउनाओं का खास ख्याल रखें उसे कभी असहज महसूस नहा होने दें और उसकी भाउनाओं के अनुसार ही रोमांटिक बाते जारी रखें उससे प्यारी और निखी मुठी बाते करें जिससे वो आपके तरफ आकरशित रहे तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लिज इस चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें दूर्ड वनिशे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है उसे जरूर दबाएं और सब्सक्राइब करने के बाद एक बैल आइकान और उस घंटे को भी ज़रूर दबाएं ताकि हमारी आने वाली अगली वीडियो आप तक जल से जल पहुत जाएं धन्यवाद